नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्रा। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 15 मार्च 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है दिन है मंगलवार का है। शुक्ल पक्ष की बारहवीं तिथि है, नक्षत्र आश्लेषा है, योग सुकर्मा है। दिन का जो करण है वह बाल है और जो रात का करण है वह कौलव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट से लेकर दो बजकर छह मिनट तक और यमगंड काल दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से लेकर एक बजकर एक मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर छत्तीस मिनट से लेकर पांच बजकर छह मिनट तक और यमगंड काल दो सुबह नौ बजकर छत्तीस मिनट से लेकर ग्यारह बजकर छह मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन कर्क राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि के साथ षडाष्टक योग करने जा रहा है। उसी प्रकार शनि के साथ प्रतियोग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। तो घर के जो लोग हैं उनके साथ आज के दिन छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। घर का जो वातावरण है वो भी नॉर्मल नहीं रहेगा। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, ध्यान रखिए। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर भी जो बातें हैं वो नॉर्मल रहे नहीं रहेगी। खास करके रिलेशनशिप के मामले में जो भी बातें हैं, घर के जो लोग हैं या फिर आप किसी के रिलेशनशिप में है या फिर आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ आज का जो दिन है नॉर्मल नहीं रहेगा। थोड़ा सा खुद पर संयम रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा सा बिजी होगा। आप बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा काम करोगे लेकिन वो काम पूरे नहीं आप हो पाएंगे और आपके मन में और जो आप काम कर रहे हो उसमें ऐसा खींचा खींचातानी हो सकती है जिसकी वजह से जो काम है वो पूरे नहीं होंगे। स्ट्रेस भी ज़्यादा होगा, आपकी मेहनत भी ज़्यादा होगी। तो किस प्रकार से निर्णय लेने हैं, किस प्रकार से काम करने हैं, इसी के कश्मकश में पूरा जो दिन है वो गुजरने की संभावना ज़्यादा बन रही है। थोड़ा सा खुद पर संयम रखिए, खुद को थोड़ा समय दीजिए। एक दो दिन के बाद ये जो बातें हैं वो नॉर्मल होते हुए नजर आएगी।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। तो आज का दिन थोड़ा स्ट्रेसफुल साबित हो सकता है। पैसे की तंगी आज के दिन आप महसूस कर सकते हो। खर्चे ज्यादा हो सकते हैं और इसकी वजह से स्ट्रेस भी ज्यादा आ सकता है। तो आज के दिन ये जो सभी बातें हैं, अनवांटेड खर्चे बिल्कुल भी नहीं करना, ये बात जान लीजिए, नहीं तो आपको स्ट्रेस ज्यादा आ सकता है और जिसका पर, पर्यवसान आपके जो पूरी जो पूरी पर्सनालिटी है उस पर दिखाई दे सकता है। चिड़चिड़ हो सकती है, तो थोड़ा सा खुद पर संयम रखना ज्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण और आप ही के सप्तम भाव में स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ ये चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है, सेहत के बारे में ध्यान रखना काफी ज्यादा आवश्यक होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी विवाद वगैरह हो सकते हैं। हालांकि जो विवाद है काफी बड़े नहीं होंगे, लेकिन आज के दिन आपको वो स्ट्रेस जरूर दे सकते हैं। इसके पहले अगर आपने कोई रिस्क लेके कोई इन्वेस्टमेंट की है तो इसका खामियाजा आज के दिन आपको भुगतना पड़ सकता है। आज के दिन किसी भी प्रकार की इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण और सर और आपके षष्ठ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने प्रतियोग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। स्ट्रेस लेवल आज के दिन आपका काफी बढ़ सकता है, खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो आप पर आज के दिन हावी हो सकते हैं और इसी वजह से थोड़ा स्ट्रेस ज्यादा बढ़ सकता है। उसी प्रकार आज के दिन किसी भी प्रकार के सेहत के बारे में अगर आपको कोई लक्षण दिखाई देते हैं तो उसको उसके ऊपर तुरंत काम करना ज्यादा आवश्यक होगा। आज का जो दिन है, जो कॉन्फिडेंस है वो थोड़ा सा लो आप में देखा जाएगा, तो किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। तो स्ट्रेस लेवल आज के दिन काफी ज्यादा देखा जाएगा और ये स्ट्रेस है वो पैसे के मामलात में होने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। अगर आपने कहीं से लोन लिया है तो इसके संदर्भ में काफी सोच विचार आज आपके मन में आ सकते हैं। आपके मन में यदि किसी भी प्रकार के विचार है तो उस पर काम करना है या नहीं, जैसे कि आपका जो नेचर है कि आप जल्दी से निर्णय नहीं ले पाते, तो उसी प्रकार के कुछ अनुभव आज के दिन आपको आ सकते हैं। तो ध्यान रखिए आज के दिन हालांकि जो कश्मकश आपके मन में बहुत ज़्यादा रहेगी तो निर्णय अगर आप लेते हो तो वो चूकने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बनती है। तो किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय भी नहीं लेना।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। तो आपके घर के जो बुजुर्ग लोग होंगे उनके सेहत के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। जहां पर आप काम करते हैं वहां पर भी आपका, आपकी जो मानसिकता है वो नॉर्मल नहीं रहेगी। हालांकि आप मेहनत तो ज़्यादा करोगे, काम भी ज़्यादा करोगे, लेकिन उसके रिजल्ट जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं आएंगे। इसी वजह से थोड़ा सा निराश, निराशाजनक थोड़ा सा जो काम है वो आज के दिन आपको लग सकता है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी जो नॉर्मल बातें रिलेशनशिप आप दोनों में नहीं देखी जाएगी। तो ये जो सभी बातें हैं स्ट्रेस पर आप थोड़ा ज़्यादा ये करेंगे, लेकिन काम तो आज, आज आप ज़रूर करोगे और काम करते करते ही आज आपका जो पूरा दिन है वो बीतने वाला है। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। तो घर के जो लोग होंगे वो आज के दिन आपके विरोध में जा सकते हैं। घर का जो, जो स्ट्रेस है वो काफी ज्यादा बढ़ सकता है। आपने जो भी काम किया है अब तक भविष्य लेके, भविष्य को लेकर वो चूकने के जो आसार है वो दिखाई दे रहे हैं और आपके जो घर के लोग हैं वो आप पर आज के दिन हावी हो सकते हैं। तो ध्यान रखिए, अगर ऐसी कोई बात होती है तो स्ट्रेस या टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना, लेकिन जो भी काम है, जो भी निर्णय है वो थोड़ा से सोच समझ कर लेने की ज़्यादा आवश्यकता है। और आपके जो निर्णय होंगे वो शेयर कीजिए आपके घर के जिनके भी ऊपर आप ज़्यादा ट्रस्ट करते हो, फेथ करते हो, उनके साथ शेयर करेंगे तो आपको उसके संदर्भ में कुछ अच्छे गाइडलाइन मिलने की संभावना है। तो ये जो सभी बातें हैं थोड़ा ध्यान में रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। सेहत के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके जो खर्चे हैं उसके ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान दीजिए। आज का जो दिन है पैसे की तंगी आपको आज के दिन लग सकती है, तो ध्यान रखिए पैसे जो है खर्च ज्यादा नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। तो ध्यान रखिए, अगर आप विवाहित हो तो आज का जो दिन है आपके रिलेशनशिप के मामले में वैवाहिक जोड़ीदार के जो आपके साथ रिलेशनशिप है उसमें दरार आ सकती है। हालांकि ये जो बात रहेगी वो काफ़ी पहले की रहेगी और अब वो ज़्यादा आप दोनों के सामने आ सकती है, जिसकी वजह से विवाद वगैरह हो सकते हैं। तो ध्यान रखिए, अगर ऐसी कोई बात होती है तो थोड़ा सा सामंजस्य से काम लेना ज़्यादा आवश्यक होगा। सेहत के बारे में भी ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। सेहत की जो प्रॉब्लम है, कंप्लेंट्स है, वो आपके लिए आ सकते हैं। अगर आप शायद सेहत के बारे में किसी व्याधि से पीड़ित है तो उसके लक्षण भी दिखाई दे सकते हैं।
इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। तो सबसे पहली महत्वपूर्ण बात, अगर आप विवाहित हो तो वैवाहिक जोड़ीदार के साथ आज के दिन ऐसे कोई विवाद हो सकते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा बढ़ सकते हैं, तो खुद पर संयम रखना बहुत ज्यादा आवश्यक होगा। हालाँकि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जा रहा है, लेकिन फिर भी जो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी-मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, जिसका जो स्ट्रेस है वो काफ़ी ज़्यादा देखा जाएगा और जो स्ट्रेस है आपके आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेट करने वाला होगा, तो खुद पर थोड़ा सा संयम रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। सेहत के बारे में ध्यान रखिए, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसका बहुत ज्यादा स्ट्रेस आज के दिन आपके मन के ऊपर ज्यादा दिखाई दे सकता है और यह जो स्ट्रेस है वो मानसिक तौर पर ज्यादा रहेगा और आपकी जो राशि है छोटी-छोटी बातों को लेकर बहुत ज्यादा सोच विचार करते हैं, बहुत ज्यादा सोच विचार, बहुत ज्यादा स्ट्रेस भी ले लेती है और अकेलापन महसूस करती है, तो उसी का जो अनुभव है वो आज के दिन आपको होने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। तो खुद पर संयम रखना ज्यादा आवश्यक होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 15 मार्च 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।